Hello everyone, welcome back to Pranshu and mamma. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि मदर कैसे 24 घंटे क्या क्या खाने से 24 घंटों के अंदर ब्रेस्ट सप्लाई बढ़ सकती है। तो सबसे पहले जानते हैं कि डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक नवजात बच्चे जो होते हैं, न्यू बॉर्न बेबी, उनको सिक्स मंथ्स तक एक्सक्लूसिव breastfeeding, मतलब कि सिर्फ breastfeeding पर ही सिक्स मंथ तक रखना बहुत ज़रूरी है। सिक्स मंथ तक सिक्स मंथ्स तक जो न्यू बॉर्न होते हैं उन्हें ऊपर का कुछ भी नहीं देना होता, सिर्फ breastfeeding ही देना होता है। अब प्रॉब्लम क्या होती है कि जब बच्चा जन्म लेता है उसके बाद मदर की डिलीवरी के बाद उसे उसके ब्रेस्ट में दूध ही नहीं आ रहा होता है, तो मदर बड़ी स्ट्रेस में हो जाती है, बड़ी स्ट्रेसफुल हो जाती है। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि नर्सिंग मदर क्या क्या ले सकती है, ऐसे कौन से गैलेक्टिंग एजेंट हैं जिनको लेने से उस ब्रेस्ट में 24 घंटे के अंदर ब्रेस्ट में मिल्क की सप्लाई बढ़ जाती है। तो वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज़ जो breastfeeding को मदर को जाननी बहुत ज़रूरी है वो ये कि breastfeeding के टाइम पर बच्चा जब तक माँ का दूध पीता है तब तक मदर को कैल्शियम और फोलिक एसिड के सप्लीमेंट्स को लेना बहुत ज़रूरी है। आप बिल्कुल भी ये ना सोचें कि मैं सारे न्यूट्रिएंट वाले न्यूट्रिएंट वैल्यू वाले ही खाने खा रही हूँ तो मुझे सप्लीमेंट की ज़रूरत नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आपको कैल्शियम और फॉलिक एसिड जब तक आपका बेबी दूध पी रहा है तब तक लेने की ज़रूरत पड़ती है, इससे आपके शरीर में कैल्शियम की कमी नहीं होगी। इसके बाद अब बात करते हैं दूध कैसे बढ़ाएं। नर्सिंग मदर को एक दिन में आधा लीटर तक दूध लेना बहुत ज़रूरी है। दूध और दलिया breastfeeding मदर के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद दूसरी चीज़ अजवाइन का पानी। आप एक चम्मच अजवाइन को एक गिलास पानी में उबाल कर रख लीजिए, इसे आप दो से तीन बार में पिए, इससे भी आपके मिल्क का प्रोडक्शन जल्दी बढ़ेगा। इसके बाद है जीरा। जीरे को लैक्टिंग एजेंट माना जाता है। जीरे से मिल्क का प्रोडक्शन बहुत अच्छे से बढ़ता है। नई माँ को जीरे का हलवा भी खिलाया जाता है। जीरे का महत्व बहुत ज़्यादा है डिलीवरी के बाद, तो आप सुबह सुबह उठने के बाद आप सबसे पहले जीरे का पानी ज़रूर पीजिए, इससे भी आपका मिल्क सप्लाई बहुत अच्छे से बढ़ेगा। इसके बाद है आप सभी तरह की दालें ज़रूर लीजिए, खास करके मूंग की दाल। शुरुआत में मूंग की दाल आप ज़रूर खाइए। सभी दालों को मिक्स करके भी आप ले सकती हैं। दालें breastfeeding मदर का breast milk supply बढ़ाने में दालों का बहुत इम्पोर्टेंट रोल होता है, तो आप सभी तरह की दालें ज़रूर लीजिए।
इन सबसे भी आपका breast milk supply नहीं बढ़ रहा है तो आप शतावरी पाउडर को एक गिलास दूध में एक चम्मच शतावरी पाउडर डालकर लीजिए। इससे आप इंस्टेंट आपके 24 घंटे के अंदर आपके breast milk supply बढ़ जाएगा। तो ये सारे टिप्स को आप ज़रूर फॉलो कीजिए। अगर आपका breast milk नहीं बढ़ रहा है तो इससे 24 घंटों के अंदर ही आपका breast milk supply अच्छे से बढ़ेगा और आप अपने बेबी को अच्छे से फीड करा पाएंगी।